Hello students, we are live now. Welcome to SIS Online Classes. I am Ankit Bhatt and I am going to <clears throat> continue with exercise number 9.3. एक मिनट थोड़ा कैमरा सेट कर लें बेटा, ब्लरनेस आ रही है। सो हम्म सो क्लियर है शायद, हम्म क्लियर है। थोड़ी सी ब्राइटनेस बढ़ा लेते हैं तो क्लियर हो जाएगा पूरा। हम्म। सो, बेटा क्वेश्चन नंबर जे डिस्कस कर चुके थे, लेकिन आज कुछ क्वेश्चन और डिस्कस करेंगे। Find the number if, question था फाइंड द नंबर इफ, ठीक है, इफ, फर्स्ट नंबर को जो क्वेश्चन है आपका, uh, फर्स्ट और सेकंड तो बता दिया था, थर्ड नंबर डिस्कस कर लेते हैं। 500 is increased N C R E A S E D increased by 20%। जिन बच्चों ने लगाया बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं लगाया वो देख लें बेटा, और नहीं लगाया हो तो एक बार ट्राई कर लें, क्योंकि दो क्वेश्चन फिर आज मैं लीव करूंगा, ठीक है, इसके तो नहीं लगाया तो लगा लें, उन्हीं का ही प्रॉफिट है, सर को कोई अवार्ड नहीं मिल जाएगा, प्रेसिडेंट अवार्ड, ठीक है, सर सिर्फ आपके अच्छे के लिए सोचते हैं। सो 500 is increased by 20%, 500, uh, increase हो रहा है 20%, सो 500 जो इंक्रीज हो रहा है, सो इन, uh, इंक्रीज, uh, पहले निकाल लें 500 ऑफ 20% सबसे पहले वैल्यू फाइंड कर लें भाई, जितना वैल्यू इंक्रीज हुई है। सो 500 ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई 20 और परसेंटेज मीन्स डिनोमिनेटर 100, सो 2020 कैंसिल आउट और 50 टू ज़ा 100। सो 500 ऑफ 20% 100 आया। 500 में कितना इंक्रीज हो रहा है, 20%, 100 means okay. So in, uh, new number, new number is equals to 500 plus 100, okay. So 600 आपका ओवरऑल क्या हो जाएगा आंसर। इसी का फोर्थ नंबर, अ, आपका होमवर्क हो जाएगा। फोर्थ नंबर जो है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ, वो आप नोट कर लीजिए होमवर्क में। जिन्होंने नहीं लगाया एक बार देख लें, जिनका रॉन्ग है वो फिर से कर लें, और जिन्होंने अटैम्प्ट ही नहीं किया वो एक बार अटैम्प्ट करके बेटा देख लें। और एक फ्रैक्शन का क्वेश्चन बता देते हैं, question number 5, okay. 96 is increased, I N C R E A S E D increased by twelve whole one by two percent, okay. 96 कितना इंक्रीज हो रहा है, twelve whole one by two, one by two percent. तो सबसे पहले 96 का 12 होल वन बाई टू परसेंट फाइंड तो कर लें भाई, कितना नंबर है उतना इंक्रीज करा देंगे न्यू नंबर फाइंड करने के लिए। सो 96 ऑफ 12 होल वन बाई टू परसेंट। ओके, <coughs> सो 96 ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई, फ्रैक्शन को कन्वर्ट कर दीजिए, टू ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर प्लस वन ट्वेंटी फाइव बाई टू, और परसेंटेज का साइन रिमूव करेंगे, डिनोमिनेटर में 2 का मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड। ओके, सो नाइन्टी सिक्स इंटू वन एंड फोर टू ज़ा एट, एट वन ज़ा एट, एट वन ज़ा एट, टू ज़ा सिक्सटीन। सो फाइनल आंसर हो जाएगा 96 में 12 होल वन बाई टू परसेंट मीन्स कितना पार्ट इंक्रीज हुआ है, 12। So new number is equals to <coughs> new number is equals to 96 plus 12 is equals to 108। Okay, so I think इतनी बात समझ में आ गई होगी सभी को। एंड क्वेश्चन नंबर 6 जो है आपका वो भी आपका क्या है, होमवर्क है बेटा। जिन्होंने नहीं ट्राई किया एक बार ट्राई कर लें। ओके, उनसे मेरी विनम्र निवेदन है, उनके फ्यूचर से रिलेटेड, अ, ये सब है एक्सरसाइज। तो बेटा <coughs> इतना सर आपके रिक्वेस्ट कर रहे हैं, एक बार कर लें, ठीक है, क्योंकि सर को कोई भी प्रेसिडेंट अवार्ड नहीं मिलेगा। और क्वेश्चन नंबर जे से बिलोंग करता हुआ क्वेश्चन नंबर के है, इसमें वैल्यूज़ क्या हो रही हैं, डिक्रीज हो रही हैं। सो न्यू नंबर फाइंड जैसे प्लस करा रहे तो वो माइनस हो जाएंगे डिक्रीज में। Find the number, find the number if first है 80 is decrease, 80 is decreased by 25%। Okay, 80 <clears throat> जो है वो डिक्रीज कितना हो रहा है, 25%। ओके, तो 80 ऑफ 20%, 25% मीन्स क्या हो जाएगा, 80 ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई, 25% मीन्स 25 अपॉन 100 मीन्स 25 वन ज़ा 25 फोर ज़ा 5 से कट करना तब भी 4 ही आएगा बेटा, 5 फाइव ज़ा 5 ट्वेंटी ज़ा एंड 5 वन ज़ा 5 फोर ज़ा। ओके, सो तब भी आंसर वही होगा। मुझे 24 की 5 की डायरेक्ट टेबल पता है, मैंने डायरेक्ट कट कर दिया। ओके, एंड 4 से देखिए 20 कट हो जाएगा, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर वैल्यू 20 टाइम्स, सो आंसर होगा 20 एंड न्यू नंबर इज इक्वल्स टू, बिल्कुल सेम प्रोसेस है, बस डिक्रीज में आपको क्या कराना होगा, 80 माइनस 20, डिक्रीज हो रही है ना वैल्यू, 80 is decrease by 25%, 80 जो है 25% डिक्रीज हो रहा है। ओके, सो 80 माइनस 20, सो आंसर इज 60। ओके, सो आई थिंक इतनी बात समझ में आ गई होगी। और क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं, एक सेकेंड।
सॉरी थोड़ा कैमरा बेटा क्लिप निकालने के चक्कर से कैमरा <laughs> लुढ़क गया था, कोई दिक्कत नहीं है, ये सब तो बड़े-बड़े शहरों में छोटी-छोटी बातें हुआ करती हैं। के ऑफ 2 नंबर क्वेश्चंस पे ज़्यादा ध्यान दें। 50 is decrease, D E C R E A S E D, decreased by 20%। Okay, अब 50 डिक्रीज हो रहा है 20%। ओके, सो 50 ऑफ 20% आप पहले फाइंड कर लेंगे। तो 50 ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई 20 upon percent means 100, so 2020 cancel out हो जाएंगे, 5 टू ज़ा 10। Okay, so new number is equals to, new number is equals to 50 minus 10, decrease हो रहा है ना, सो फाइनल आंसर 40। <clears throat> ओके, आ, एक फिफ्थ नंबर अगर देखना चाहें तो के ऑफ फिफ्थ और देख लेते हैं। 400 is decreased, decreased by 12%. Okay, so <clears throat> 400 is decreased by 12% means 400 of 400 कितना डिक्रीज हो रहा है 12%. So 400 of 12% सबसे पहले फाइंड करेंगे तभी तो पता पाएंगे कितना डिक्रीज हुआ है। Uh, off means multiply and 12% means 12 upon 100, 2020 cancel out हो जाएगा, 12 4 ज़ा 48. Okay, so new number is equals to, new number is equals to 400 minus 48. So final answer 352. Okay, so I think इतनी बात समझ में आ गई होगी सभी को। एल नंबर क्वेश्चन, एक लास्ट क्वेश्चन है इस, अ, वीडियो का, इस क्लास का। If the price of a watch is increased by 16% and the increase in price is rupees 112, find the original price of the watch. So जो फाइंड करना उसी को लेट कर लेंगे। Let the original price of watch be X. Okay, let the original price of watch be X. Okay, <clears throat> so, uh, increase price, increase percentage, increased price percentage is equals to कितना प्राइस इंक्रीज हुआ है 16%. So total increase price, total Increased price is equals to X of sixteen percent. Original price ही का तो सिक्सटीन परसेंट इंक्रीज हुआ है ना बेटा। So X of sixteen percent means X of means multiply sixteen upon hundred. So final answer sixteen X upon hundred. Two से कट कर लीजिए, टू ये यहीं पे कट करा लेना चाहिए था। फोर से कट डायरेक्ट कराते हैं, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर फाइव ज़ा twenty. So four X upon twenty five, इतना प्राइस क्या हुआ है, इंक्रीज्ड प्राइस। ये तो वेरिएबल में इंक्रीज्ड प्राइस दिया गया और इंक्रीज्ड इंक्रीज प्राइस रियल में क्या है वन वन टू। तो इस प्राइस को इसके इक्वल कर दें। So according to question four X upon twenty five, हमारे वेरिएबल की वैल्यू के अकॉर्डिंग सिक्सटीन परसेंट इंक्रीज हुआ है ना। So four X upon twenty five, क्योंकि एक्स मैंने ऐड किया है ओरिजिनल प्राइस को, और जो इंक्रीज प्राइस रियल का है वो कितना है वन वन टू, मीन्स ये वाला प्राइस जो होगा इंक्रीज प्राइस वो one one two increase price के इक्वल होगा। Okay, so X is equals to, देखिए X four by twenty five जो एक्स के साथ मल्टीप्लाई में है, जब ये अदर साइड ट्रांसफर होगा सो ये रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई होगा इसका वन वन टू के साथ twenty five by four, twenty five divide में मल्टीप्लाई में कन्वर्ट हो जाएगा, फोर मल्टीप्लाई में डिवाइड में, चाहे ऐसे समझ लीजिएगा। ठीक है, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर एट ज़ा thirty two. So X is equals to twenty eight into twenty five, twenty five eight ज़ा टू हंड्रेड ट्वेंटी, twenty five to ज़ा fifty and twenty seventy. Okay, so increase original price of the watch is seven hundred. Okay, यहाँ पे लिख लीजिएगा, नीचे इसके आएगी स्टेटमेंट, मैं यहीं लिख लेता हूँ। और is O R I G I N L original price of watch is equals to rupees का साइन लगाना मत भूलिएगा, रुपीज़ सेवन हंड्रेड। ये स्टेटमेंट लास्ट की हो जाएगी and this is answer. <clears throat> Okay, ये इसके लास्ट में नोट करनी, पेज नहीं था इसलिए मैंने यहाँ नोट किया। Okay, so bye, take care. आज का वीडियो इतना ही रहने देते हैं और क्लासेस डेली अटेंड करें। वर्कशीट इस, वर्कशीट इस समय डेली जा रही है, कोई भी सॉल्व करके नहीं भेज रहा। वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है बेटा। सर, सर अपना काम कर रहे हैं, आप अपना काम करिए, उम्मीद तो यही लगा के चलते हैं। Okay, so bye, take care.